प्रत्री प्रत्राइब जो फिर्ड गार्वे दिधा जो प्रत्राइब जो प्रत्राइब जो जो में जो आगे वो तुम्हारी दीदी का लखी नमबर पुछो हाई दीदी हाई दीदी आपका लखी नंबर क्या है बाई कल फिर यही मिलूंगा बाई बच्चु देखो कार्तिक मैंने जो किया वो गलत था लेकिन तुम्हारा इस तरह मेरा पीछा करना यह सही नहीं है महरबानी करके यह सब छोड़ दो पूरी टोली की टोली तेरे पीछे पड़ी है तु एक के पीछे पड़ेगी तो तेरा क्या चला जाएगा मेरे पापा बहुत बड़े गुंडे है मरवा दूंगी तुम्हें इसने सबको धोका दिया है अब देखते हैं यह कहां जाएगी क्या बात है भाग कर आरी है क्या हुआ वहां वह वह गदे कडे प्लीज मेरी हेल्प कर दो प्लीज असकरी फाइदा उठाते हैं प्लीज इतनी दूर रहेंगे तो डाउट नहीं होगा उनको मेरा कोई संबन नहीं है तुम्हारे साथ इतना ठीक है उनसे जागर पूछो ना हां तुम इसका फाइदा मत अच्छा तुम्हें दुर्गामा की कसम दुर्गामा जिन्दगी पर ऐसी रहा ना मैं मरते दम तक तुम्हारे साथ नहीं छोड़ूगा एक सूचार फीवर है सदेनली जो नहीं देखना था वो तुम्हें देख लिया है क्या बिटा दॉक्टर साइबा चाय पीजिए थैंक्स वैसे बुच्ची ठीक तो है ना डॉक्टर अचानक से कुछ देखकर वो घबरा आ गई है दवाई से ठीक हुजा इसका इंफेक्शन तो नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है सब उसी की वज़ा से हुआ अब वो मेरे हाथ से नहीं बज़ेगा एंग तुमने मजे काल के उचुआ अपने आपको समझते क्या हो जरा सा गले क्या लगी तुमने तो पकड़ी लिया गुंडे कहीं के सब कुछ तुमानी में वज़े से हुआ पता है कि लेक सो चार बुखार हो गया था सुनो अगर कल से दिखाई दिये ना जान से मार दूंगी सलो जाओ से क्यों जाओना था भर लो तुमने से क्यों के उचक यचाने खु तुमने हुआ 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 है साथ निभाने के बात कीती ना निभाओगे कर दो आ को फोन देना अ मा माँची का फोन है हालो दिदी अभी को रहार आए हूं उनका रिलिस डेट अनाउंस हो गया है मैं बहुत कुल शो दीदी हलो, हलो दीदी हलो हलो, हलो दीदी तुम बैठ जा बेटी कौन है ये? अरे इससे नहीं जानती है अब बुलुची की बेटी है सच में चुटी थी, तब इसके पिताजी जेल गये थी अच्छा जल्दी वहाँ दा चुटने वाले भगवान जैसे इंसान है वो काउं के भलाई के लिए जेल गये थे बस रोकना अच्छी, अब भादी तो बादी जाए थी इतनी जल्दी वापस आ गई मैं बहुत टेंशन में हो मा, प्लीज मुझा आकेला छोड़ दो किसी ने तुम्हारे पापा की बारे में कुछ कहा? कहिंगे, क्यों नहीं कहिंगे, बात ही असी है कोई नहीं बात थोडी न है यह AbuluLC की बेटी है, यह AbuluLC की बेटी है सब यही कहते रहते, जैसे जिल से बड़ा काम करके आ रहे है इर्रिटिशन से हैधर शुरू हो कहा है मेरे भी पंक आ गए है अब मैं बिलकुल आजाद हूँ ऐसा कह तो दिया ना इसने रात जाती है तो सुबह आती है सुबह जाती है तो रात होती है लेकिन आपके पती इतने साल नहीं आये इन चार दिवारियों के बीच आपने उनके बिना ही संसार बसा लिया सिर्फ उनकी य सुरी यार थोड़ा लेड हो लिया कोई बात नहीं अरे तुम रो क्यों रही हो हाँ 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 मजाग सुच रहा है हाँ हाँ पता दाओना चे और अ किसानों की आखर बात क्या है चलो खुद देख लो के राजू यह प्ले करो उस वक्त हमारे हाथ में पूटी कौडी भी नहीं आती थी लेकिन अब उस लड़के की वज़े से सब ठीक है उस समय खेती करना मतलब भूख मरी था लेकिन आज हमारा जीवन धन्ने हो गया है नेक्स्ट उन कार्तिक बाभू ने जो शला दी थी उनकी वज़े से हमारा गाव फल फूल रहा है वाव कि वज़े से हमारा खेती करते हैं उन्हें हमारी खेती को आखर कार सारे किस आणो के लिए ही पैदा हुआ है इंट्रव्यू करना ही पड़ेगा एक उसका इसका कोंटक्क डिटील्स दे किसले तू चल मेरे साथ बताती हूं है हूँ है हलो इस दिस कार्तिक, या, आपके इंटर्व्यू के लिए कॉल किया है, इंटर्व्यू देने के मुकाम तक पहुंचा नहीं हूं, फिर भी लोग मुझे बुलाते हैं, सॉरी, आप चाहेंगे तो और किसानों को मदद मिलेगी, कार्तिक जी, मैं भी एक किसान की बेटी यहूं, ओ टेक्नोलिजी गैजिट वर्क तक ही सीमित थी, पर आपने टेक्नोलिजी को खेती बाड़ी तक लाकर इतना सब कुछ हासिल किया, इतना सब कुछ हासिल करने के बाद भी, आपके छेरे पर जरा भी मुस्कान नहीं है, इस इंट्रव्यो को आपकी कहानी से शुरू करें, मुस्कुराहट, इस दुनिया में कुदरत ने सिर्फ इंसानों को ही मुस्कुराहट के रूप एक अनमूल तोफ़ा दिया है, भगवान का दिया हुआ एक अनमूल तोफ़ा, और उस मुस्कुराहट को एक लड़की ही छीन सकती है, और मेरी पहली मुस्कुराहट की वज़े एक लड़की थी ओंभुर्भु अस्वातत सवितुर्वरे मियां बर्गोदेवस्दी महीं देयो योना परचो देया शान्ती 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 यह प्रभु सबकी रक्षा करना हूँ बुझी बुझी कॉलेज का टाइम हो रहा है जल्ली दयार हो जा बेटा अर्जुन रेड्डी भाई आगे देखा क्या नहीं देखा भाई तेरे को देखा कि देखा नहीं देखा भाई अर्जुन रेटी को लोग देखते हैं मैं वेट करूं वेट असमया अब यह उसके देखा क्या नहीं देखा भाई क्या रहे आज भी बंक पारा मेरी जान के लिए तू भी कोई डाउट है क्या तू मैं भी उसी के लिए तू भी उसी लड़की के लिए थोड़ा तो शरम कैर कितना भी ट्राई कर ले मिलेगी एक कोई ना लक्ष्मी माता की तरह है ना ना अ कि अ अरे तर बाते ओको अदर बाड़ू कर दो कोई अ यह तो मेरा है धन्यवाद गहने सुंदरता तो बढ़ाती है लेकिन हाथसा होने से बचना चाहिए ठीक है लेकिन तो हाई करतेक अरे आजा अरे रिजल्ट है और तू यहां क्या कर रहे है क्यों तू फेल हो गया क्या फर्स्ट क्लास से पास हो गया भाई तो चलो फेर पार्टी मनाते हैं अरे बेटा चल आजा जल्दी तेरे सब पर तेल लगाना है स्कूल जाने का टाइम हो गया है तो अगर ऐसे बैठा रहा तो कैसे चलेगा पढ़ लिखकर बढ़ा अफसर बनना है ना तो स्कूल में जाकर अच्छे से पढ़ाई करना हां क्यों सुबह सुबह शुरू हो गई क्या पड़ो पड़ो बोल कर उसका धिमाग मत खराब करो अरे मेरा बेटा किसान का बेटा है मेरी तरह किसानी करेगा कलेक्टर नहीं बनेगा क्या बेटा अरे बेटा समझ के नमस्ते सहाब आहिए आहिए बैठिये बैठिये सहाब जारा मुलो पैसा है रामलू तुससे कुछ पूछना है हाँ मालिक जो पूछना है पूछिए बकरी कैसी होती है बकरी काली भी होती है और वैसे सफेद भी होती है सहाब रामलू काली होती है सफेद होती है मैं यह नहीं पूछ रहा हूँ कैसी होती है तू बता रहे हैं आप नर और मादा की बात कर रहे हैं तुम लोग को समझ में आ गया ना बकरी जन्तू होती है खूटे में बंदी है तो उसकी नहीं तो हमारी समझ गए ना तुम लोग दादा जी मैं कॉलेज जाके आती हूँ ठीक है बेटी जादा अलो गिल लो रामलू यह पैसे तुम्हारी पूती के पढ़ाई के लिए है हां साहब अच्छी बात है पैसे चा अलोग पती की पर खरके पैसे चुका तुम्हे बहुत्पथ अध्य है मैंने कर्दा दे के तुम्हारी मदद की थी अब तेरे बेटे को काम दे के इसकी मदद कर रहा हूँ मालिक छोड़ दो मालिक मालिक उसे छोड़ दे मालिक मेला अरे ये किताब मेरे लिए कि दिये है अरे चलहट मैं सीनियर हो तो मैंने क्या कान पर फूल लगाया हुआ है अब मैं यहां से कैसे बचूंगी ए भगवान तो ही मेरी रक्षा कर मुझे बचाने है यह तो मुद्वे ही प्यारगरती है मैं मैं मुझे दिलालों प्रसाथ चड़ाओंगा आपने आपने मैं मैं इससे प्यार करती है यह बीच में कहां से आपका का रहे तू मुझे से प्यार करती है मेरी जाँ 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 मेरी जाँ जाँ मुझे जाँ मैं भीच में आके सेटिंग खराब कर दी कौन है तू कहां से आए अरे तुझे मेरी वाली पसद आई क्या मेरा प्यार चीनने का अथिकार तुझे किस ने दिया हम इतने सालों से इसके पीछे पड़े और यह तुछ से कैसे पड़ गई अमे पुतले की तरह खाड़ा क्या है बोला बाई हमारी लवर किसी और को चाहने लगा है किये भाई अब कैसी बखवास कर रहा है तुझे अरे भूप कि अधिक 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 लड़का देखने में मस दिख रहा है ना दो में एक एड़कर और लड़के को लेके जा हाई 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 दी अब दो दिन से कहां थे दिखाई नहीं नहीं कुछ नहीं थोड़ा सा तमाशा हो गया था कल सुबा मंदर जाएंगे हां कार्ति का महिना ना बहुत अच्छा लगेगा ठीक है ना बहीं सारी बात बताऊंगी बाई इसे यहां रख तो यह मंदिर 500 साल पुराना है अच्छा बहुत शक्ति है इसमें इस मंदिर के बारे में मेरी मा बता रही थी अच्छा कल जो तमाशा हो उसके बारे में बताऊंगी ठीक है ठीक है मैंने बताया था ना कुछ लड़के रोज मेरा पीछा करते हैं हाँ बताया था क्या हुआ नके साथ अब वह मेरा पीछा नहीं करेंगे कैसे पुछ धी ऐढ़र r Associ नहीं थी अगों में कुछ तो था बेचारा है न वो हां तोने सही का उस बेचारी पर दीदी को कित्ती दया आ रही है जी जी मुझे उस पर दया क्यों आएगी उसके साथ चो भी हो मुझे क्या मेरा उससे कोई लेना देना नहीं अगर दुपारा वो लड़का दिखातो तो उसे सौरी बोल दूंगी सवाल ही नहीं है कहीं मिल गए तो आई लोव यू बोल दूंगा अब तेरा बैट टाइम शरू हो गया तुझे भी आल दे बेस्ट क्योंकि तो ही उसे बर्दाश्ट करेगी कि मुझे तुमसे कुछ बात करनी थी कुछ पासनल है एक मिनिट हाँ है तुरका मा प्लीज मेनी हेल्ट करो मुझे बहुत टेंशन हो रही है अब सारी उम्मीद है तुमसे वो लड़का मान जाना चाहिए हां प्लीज अब दुर्गा मा उनमें बहुत शक्तिया है पता है तुम्हें ठीका लगाऊं हुँ उस दिन से मुझे ठीक से नीन नहीं आ रही है मुझे उमीद है कि तुम मेरी हालत समझ रहे होगे उस दिन मैंने तुम्हें तुम्हें एसे ही आल लव्यू कह दिया था प्रॉमिस ऐसी कह दिया सौरी अगर मुझे डाटने तो डाट सकते हो। मैं तुम्हें क्यों डाट हूंगा आलरेदी कुम्हारे प्यार में गिर चुकाहूं अब कुछ आप bunları जा रहे हो अभी क्या भी माफी देने की ज़रूरत नहीं है यह पेपर पूजा में रखा गया था इस पर साइन कर तो मैं वहां रख दूँगी फिर मा जो चाहेंगी वही होगा पता है दुर्गमा की वज़े से मेरा उन गधों से पीछा चूटा था वह भी तुमारी वज़े से इसले तुम मुझे अच्छे लगते हो आफ लव यू थांक्यू सेम टू यू क्या तुमने तुम मेरे दिल को भागई हो मैं तुमसे प्यार करता हूं तुर्गमा ये भी कधा निकला तुर्गमा थांक्यू तुर्गमाता हमारे प्यार की साक्षी तुम ही हो थाई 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 तेन देन थाई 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 ऐसे ऐसे नहीं बटो थाई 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 यहां क्यों आए हो उस दिग मैंने तुम्हें ऐसे यह पोल दिया था उसके लिए सॉड़ी कहा ना अब मेरा पीछा क्यों करें तुम उन गधों में से तुम भी यह गधे हो यह तुमने साबत कर दिया एक मिनिट मेरी बात तो सुनो एक तुमने आयलो भी नहीं बुला मैं तुम्हें माफ नहीं कर रहा हूं ओ सॉरी साइन करके देता हूं माता के पास चढ़ा दूगी कितनी नोटंगी करती है यलो अब खुशो हुआ हुआ मा देखो ना इसको इसकी प्लेट दो ना इसको पानी पुरी चाहिए या नहीं मेरे सामने नाटक नहीं जो भी है उधर बताओ अदिस कि माता के मंदिर में यह सब बादना सही मनगत है माता इतनी पावरफुल होती है बच्FE exhibited होते ही बोलना शुरू कर देते हैं तुने तो छे मैने में भी बोलना शुरू कर दिया था मां बोलो ना मां कबसे परेशान कर रहा है अभी बताती हूं रहने दो उस माता से ज्यादा पावरफुल तो तुम लगती हो बाई कार्टेक नाश्ता तो करके जा इस से पहले 25 आउट हो गए थे यह 26 वाबी एकदम से आउट मेरा लगी नंबर है एक हाथ तुम्हारे हिसाब से मैं कट हो गया तुम्हारा लगी नंबर है आठ यह कैसे वो रहे है पच्चीज जो पीछे पड़े थे वो सारे आउट हो चुके थे मैं तुम्हारे पीछे पड़ा गया नहीं वह तो दुर्गा मा की इच्छा थी तुम्हें मिलाकर छपीस हुए नालगी नंबर है मतलब माता की कृपा से तुम्हारे लगई नंबर में मैं भी शामिल हूँ हां तुम टॉपिक चेंज मन करो, तुम आउठो मतले माउठो ओओ अरे भाग क्यों रही हो, ये सब तुम माता की इच्छा है ना, नो तुम जैसा सोच रही हो, वो लक्की नंबर मैं हूँ, नहीं ओके, ओके, तुमने जैसा बोला, मैं कट हो जाता हूँ, ओके ना बोलकार्थिक, कौन सब रेंट पियेगा, अरे नहीं भाई, मा माड अलेगी, ऐसे बोल रहा है, जैसे हमारा भी सम्मान होगा, ओर्डर सर, देखो भाई, चार बियर, दो लगपीस, दो सिगरेट, जल्दी लेकर क्या चाओ, जल्दी लेकर आना, ठीक है सर, भाई, तुमारी विस्टूरी अभी कहां तक पहुंची, अरे उसने फॉस्स टाइम टश किया, अरे वाग, क्या बात है, वैसे यहां ओमलेट बहुत मस्त मिलता है, तुझे दिखाई ने देता जा, तेरी तो, कल निकल यह से, क्या हुआ छोटे, भाई, टेबल साफ कर रहा था, गल्ती से ब मोमन है, ओ, छोटू, तुझे तो पता है, पीने वाले कैसे होते हैं, बच्चे को लेकर जाए यहां से, भाईया, बैट जो, बैट जो, टेंशन मतलो, इंजॉय करो, मैं उसको सब्जा दूँगा, पहले तुने कभी ऐसे रियक्ट नहीं किया, ए छोटू, क्या नामे तेरा कल्यान भाईया, क्या कर रहा है यहां पर, स्कूल नहीं जाता है क्या, भाईया मैं स्कूल में फर्स्ट आता हूँ, लेकिन वो क्या है ना, यह अच्छा बच्चा है, इसके साथ दुबारा ऐसा नहीं होगा, हम देख लेंगे, बार का लाइसेंस मिल गया तो काफी नहीं है रूल्स भी होने चाहिए, आपने बास को बोलो, उस पर अमल करने के लिए, कल सुबार वापस हाऊंगा, यह बच्चा अपने खर पे होना चाहिए, समझ गया ना, समझ गया भाई अब भाई, no हुआ है तेगा बात्रा जब पैसे दिये थे तु तुने कहा था मैं भगवान के समान हूँ अब भगवान ही तुझे रास्ता दिखाएगा ए असल और ब्याज के तौर पे इसके बीवी बच्चों को मेरे पास लेके आओ कि मामा जी आवे हैं कि अब भाई कर रात को बार में जिसने अंगामा किया था वो लड़का आया है एक काम कर उसको अंदर लेके जा मैं अभी आता हूँ ठीक है भाई बाई रात में ओनर की पिशाद निकल गई सोच लो चाइड लेबर पुलिस केस यह सोच के ही उन्होंने बच्चे को उसके घर पहुंचा दिया थैंक्यू अरे थैंक्यू मुझे बोलना चाहिए तब रात को नश्य में कुछ बोल दिया होगा तो उसक्षाब किलमाफ करना ठीक है अगले हथे तेरी शादी है सर पर इलेक्शन है भाई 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 मेरी घरवाली का छोड़ दो भाई भाई यह सब क्या है बोल वो लड़का फिर से आया था भाई उसके आता ही मुझे फोन क्यों नहीं किया उसने फोन करने का मौका ही नहीं दिया भाई तो फिर सोच का रहा हो तुम लोग उससे रूम में ले जाकर ठोक दो सारा हीरोईजम निकल जाएगा भाई वो गलियों में खिलने खिलने टाइप का लड़का नहीं है भाई वो बहुत बहादुर है अच्छा तो वो इतना बहादुर है भाई उसका स्टाइल ही अलग है भाई नेम नहीं है हमारा एक धंदा है जो हमारे खिलाब खड़ा हुआ वो खत्म हो गया वो लड़का भी कोई बड़ी बात नहीं है कभी कभी छोटा काटा भी हमारे लिए मुश्किलें खड़ी कर देता है तुमारे दादा जी मुझसे एक बात कहते थे समुद्र में जब लहरे आती है तब सामने खड़े मत रहो जुग जाओगे तो उपर से निकल जाएगी चोटा सा लॉजिक है बस कर देता है तो पर चुछिये जाए दिए गज़ा इसकी वी कॉलिटी खराब हो गई तेस ही कर दिया बिलकुल जी लाट करें दो और सके किसंग कर और म est औरищ आज़ां पूम जा जाज हुए है करें जूतsecond करें जुह को नुँह किसंगी है मालेक वो हमारे आदमी का पीछा करते हुए यहां तक आगया है धन्ने के लिए आया है तो उपर भेज़ दे नहीं तो बाहर का रास्ता दिखा दे उस बच्चे को यहां पर क्यों लेकर आयो बच्चे को लेकर क्या जाएगा खरीदा है उसे हमने तील लाग में खरीदने के लिए वो कोई समान है या तुम्हारे बाप का मान है तेरी दगा प्याके बहुत बड़ी गल्ती कर दी तेरे आदमियों को मार कर उस से भी बड़ी गल्ती माल किन का आने का टाइम हो गया है उसके आने से पहले से खर्क कर दो किया हुआ है दस दिन हो गए माल बेचे है इसाभ किताब नहीं देखना है का कि अरे माल्किन आगे हैं अरे कहानिया सुनाना बंद कर आके मिल ले मालिक माल्किन आ गई है कि अरे तुम लोग ऐसे खड़े हो काम खत्म हो गया क्या अरे तुम तुम तो आप सुनो जी पता है ये लड़का कौन है तुमने उस दिन कहा था ना सुन्दरता के बारे में जब मेरी शादी होई थी ना तब इन्हों ने ये जेवर मुझे पहनाया था इसलिए वो मेरी जान से भी ज्यादा प्यारा है अरे तुम भी खाओ ना जहां बुरे लोग होते हैं वहां अच्छे लोग भी होते हैं तुमने ये साबित कर दिया है तुमने उस दिन मेरी मदद की मेरी जुबान से तो एक शब्द भी नहीं निकल रहा था आज हमारी शादी की सालगिरा है आज मैं तुम्हें अपने हाथों से खाना खिला रही हूँ ये मेरी खुशकिस्पती है तुम यहां किस काम से आयो ये मुझे नहीं पता है लेकिन इन्होंने मेरी बात कभी नहीं टाली है सही कहा न आपकी बीवी का घेना चला गया तो इनको लगा कि इनका भविश्य चला गया फिर इन बच्चों का भविश्य क्या है वैसे मेरी बीवी किसी की तारीफ नहीं करती है तुझ में जरूर कुछ है इस बच्चे के साथ साथ सब को छोड़ दो अबोल आपाँ सब आ जोड़ना चुन-चौा अ-बैम आपना चौटू हूआ गया जोडू होड़ना शश्य में ओसे में हां ख़ चोड प्रवाजन्ह पार्सदर्थ मुअअट आइज सर्सक्दून्हिऑ या मैंने कहा था ना कितने दिदों बाद तुझे देख रहो धानेवाद बेटा है कोई बात नहीं आप अब उसका ख्याल रगी है अरे बाबु को बिठाओ कालमनी के आदमी बहुत बड़े राक्षस है बेटा उनके बारे में जाने बिना तुमने हमारी इतनी बड़ी मदद की बेटा यह ऐसान जिंदगी भर रहेगा लेकिन हाथ चोड़ता हो बेटा तुम यहां से जल्दी से चले जाए एक चींटी भी हाती को मार सकती है अगर हम जोती बेटी तुम ठेहरो ऐसा खुछ नहीं है तुम चले जाओ बेटा तुम चलो बेटा आ गई हो तुम्हारी दीदी का लखी नंबर पुछो हाई दीदी हाई दीदी आपका लखी नंबर क्या है बाई बाई कल फिर यही मिलूंगा बाई बच्चू देखो कार्तिक मैंने जो किया वो गलत था लेकिन तुम्हारा इस तरह मेरा पीछा करना यह सही नहीं है महर्बानी करके यह सब छोड़ दो पूरी टोली की टोली तेरे पीछे पड़ी है तु एक के पीछे पड़ेगी तो तेरा क्या चला जाएगा मेरे पापा बहुत बड़े गुंडे है मरवा दूंगी तुम्हें इसमें सबको धोका दिया है अब देखते हैं यह कहां जाएगी क्या बात है भाग करा रही है क्या हुआ वहां वह वह गदे कडे प्लीज मेरी हेल्प कर दो प्लीज उसकाई फाइदा उठाते हैं प्लीज इतनी दूर रहेंगे तो डाउट नहीं होगा उनको मेरा कोई संबन नहीं है तुम्हारे साथ इतना ठीक है उनसे जाकर पूछो ना तुम इसका फाइदा मत अच्छा तुम्हें दुर्गामा की कसम तुम्हें दुर्गामा की कसम दुर्गामा जिन्दगी बर ऐसी रहना मैं मरते दम तक तुम्हारे साथ नहीं छोड़ूगा एक सूचार फीवर है सदेनली जो नहीं देखना था वो तुम्हें देख लिया है क्या बिटा डॉक्टर साइबा चाय पीचे था था ठांक्स वैसे बुच्ची ठीक तो है ना डॉक्टर अचानक से कुछ देखकर वो घबरा गई है दवाई से ठीक हुझा इसका इंफेक्शन थो नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है सब उसी की वज़ा से हुआ अब वो मेरे हाथ से नहीं बचेगा कुछ नहीं करें तुमने मजे कहल कियो चुवा अपने आपको समझते क्या हो जड़ा सा गले क्या लगी तुमने तो पकड़ी लिया गुंड़े कहीं के सब कुछ तुमाने मजा से हुआ पता है कि लेक्सो चार बुखार हो गया था सुनो अगर कल से दिखाई दिये ना जान से मार दूँगी चलो जाओ तम तरन नान, तरन नानी थाओ है की वो की आकने तरन नान तरन नान तरन नान आया जो जो लुटन मैं आए लॉटन हुम.. हुम हुम.. तंदानी तंदादी तंदानी तंदानी साथ निभाने के बात कीती था, निभाओगे? आपको फोन देना, मा, मामाजी का फोन है, हलो, दिदी, अभी कोड से बहार आए हूं, उनका रिलीज डेट अनाउंस हो गया है, मैं बहुत खुर्शों दिदी, हलो, हलो, दिदी, हलो, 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 मैं बहुत खुर्शों, तुम बैड़ जाओ भेती, कौन है ये? अरे इससे नहीं जानती है अब बुलूजी की बेटी है जूटी थी तब इसके पिताजी जेल गये थे अच्छा जल्दी वहां था छूटने वाले हैं भग्मान जैसे इंसान है वो काउं की भलाई के लिए जेल गये थे बस रोक ना अब बढ़ी तो पादिश महीं थी इतनी जल्दी वापस आ गई मैं बहुत टेंशन में प्लीज मुझे आकेला छोड़ दो किसी ने तुम्हारे पापा की बारे में कुछ कहा कहेंगे क्यों नहीं कहेंगे बात ही ऐसी है कोई नहीं बात थोड़ी ना है यह बुलूजी की वो तेरे पिता जी है बेटा रिश्टर समझाने की कोशिश मत करो मां पुझी यह क्या कह रही हो भारगाओ तुम बीच में कुछ मत बूलो अगर अभी इसे कुछ भी कहेंगे तो इसकी समझ में नहीं आएगा मेरे भी पंक आ गये हैं अब मैं बिलकुल आजाद हूँ ऐसा और मैं बड़ी हो गई आपने उनसे मंगल सूत्र बनवाया इसने बदाश्ट कर रही हो मेरी मां और मेरे पापा दोनु मेरे लिए सिफाव ही हो सौरी यार थोड़ा लेट हो गया कोई बात नहीं कि अरे तुम रो क्यों रही हो अधा है अधा है अधा है अधा है अधा है अधा है आज से आपकी ऊपर से काला साया हट गया है और आप दोनों बंधन में बन गया है पर आपकी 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 यहाँ वखयािश हमारी सिंदगी उचाड़कर दीदी के साथ मसे कता है राख में मिल जाएगा ये कीडे पड़ेंगे इसे देखना अँड़ें ँरो झाल शो टाकर देखना कί राएगा ये हना क्या है वो कार्थी को मंग राज के पास से बच्चों को छुड़ा कर हीरो बन गया है अरे बेटा लेट कर पढ़ोगे तो कुछ याद नहीं होगा बैट कर पढ़ो सुना अब उटके बैट जाओ और अब नहीं पढ़ाई को रिगा अब जाओ अब नहीं पार्दों को समझा और मनी ने च्षीना हो या लिया हो जब तक वापस न करें लेना किसी के दम को तुम लोग मुझे आप दिखाओगे लगता है काल मनी का डर निकल गया है देखो शराफत से बोल रही है अगर तुमने हमें कुछ किया तो मैं कार्टिक भाया को फोन करूंगी अब इसके भी पर निकल गये अब देख मेरा कमाल इसे उठाओंगा तो खुद आ जाएगा काल मनी के खिलाफ जो भी जाएगा उसका अंजाम क्या होता है पूरे गाओंबालों को दिखाओंगा पलीगा काल पलीगा काल श्रघया करों! कर दो कर दो कर दो वेखाई कर दो रशी कालमनी के सामने बहुत उचल रहा था ना मेरे खिलाफ जाने का अंजाम क्या होता देख अपनी आखों से जो भी बेरी खिलाफत करेगा सब का हश्रा ऐसा ही होगा साहब साहब कितना सब कुछ हो गया अभगवान के लिए इस बच्चे को तो बश्टो साहब जा उसे भुला के ला नहीं तो हर घंटे की लाश किराऊंगा ऐसे मत कीजिये बाले जा तो अब उसे मिलना कैसे भी उसे बिल वह वह बहुत अनार्ट हो रहा है वह बहुत अनार्ट हो रहा है वह देखो मैं जीचाजी के पास जा बात करता हूँ ठीक भी रहा बहुत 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 है वो देखो हीरो आ गया जो ती नाम है ना बहुत है ना बहुत है जो ती नाम है ना बहुत है ना बहुत पसंद है ना मुझे बहुत पसंद है नेक्स ताइम पार्टी करेंगे बहुत है बहुत है अगत वाल, आए। जटोज़ ये थाझा लोज़ क्रिपल लोज़ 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 से लोज़ से लोज़ इसी के बल पे उचल रहे थे ना तुम लोग इसे मार के इसकी समाधी यही बना दूंगा है कोई सामने आने वाला मैरे थूके हुए को यह लोग चाड़ते हैं चाड़ते हैं और इनके लिए तुम मेरी खिलाफत करेगा काल मनी हुआ है एक चटान की तरह है काल मा आने रहे हैं तो यह और शोड़ा जहां। विर द्टान की तरह ना दॉआ चाहते हैं आने तुम आता प्रते हैं तो आता प्रते ही हुआ के जड़ते हैं दुम धा तुम को आता हैं थां। अब इस पापी का सरवनाश होके रहेगा कर दो मौत सामने खड़ी है फिर भी इसकी आखों में डर नहीं है जल्दी से इसका कुछ करो भाई अलो, मड़ आते हैं बेटा, कटम कर दो इस राक्षक्तों और आम आदीचा, वेटा जल फासरुने विंधंडर, बेटा बलत, बीबडन., बाचिण, मिषिए, डीदे हूप बेटाड़, बीजिए, इन जलीए जलीए, जलीए जलीए, घीए है ठीलैर थो, है। कर दो है इला, हुँ है? है जी जाज आगए है किया भारगव गाहों में सब लोग कैसे हैं उनका क्या है सब ठीक है और हमारा रामूलू वो भी ठीक है कि गाम चलो सबस्तर देखने का मन कर रहा है हाँ ठीक है और दीदी है न वो आपका मंदिर में इंतजार कर रही है हुआ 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 है वाल वाल देखो बेटी जो होना था वो हो गया अब अपनी तभीयत क्यों खराब कर रही हो जो चला गया उसके पीछे अपनी संद्गी तो नहीं छोड़ सकते मेरी बात मानकर आगे का कारे करने के लिए तैयार हो जाओ पिंडदान नहीं करेंगे तो आत्मा को शांती कैसे मिलेगी कि मुझे अशुब बोलता है मुझे अशुब बोलता है मुझे अशुब बोलता है पिंडदान करने के लिए पुल रहे होगी नहीं में चाहूं की संदूर पिता जी उसका सर लाकर मेरे सामने रखो उसके बाद उसके खून से नहाऊंगी मैं उसके मास से अपने पती का पिंडदान करूंगी मैं तब कुछ दिनों से कुछ गरों में धीपक जलाने वाला भी कोई नहीं बचा जिस भगवान की पूजा की उस भगवान ने भी हमारी तरफ नहीं देखा चोटे-चोटे बच्चो को बेरहमी से मारा तब आया एक अंजान नौजवान जिसने अपनी जान की परवा किये मिना हमारे लिए लड़ता रहा विस साल पहले जिस तरह आप खड़े हुए थे ठीक उसी तरह आज वो खड़ा है मालिक इतना सब कुछ होने के बाद वो एमेले कार्थिक बाबु को नहीं छोड़ेगा कार्थिक बाबु बहुत अच्छे इंसान है उन्हें कैसे भी बचा लीचे दूबता सुरज हमेशा अंधेरा देता है और सुबह एक नई रोश्नी आप लोग धरुमत मैं हूं ना नमस्ते मालिक हूं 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 सब लोग उसकी इतनी तारीफ कर रहे हैं मतलब लड़का अच्छा ही होगा एक काम करो उसे खाने पर बुलाओ कौन से लड़के को जीजा जी वह भाई कार्थे एक अब बड़ी मा कैसी हो अब बेटा गया है तो घर में रौनक आ गई है बस अब पोती की शादी हो जाए तो मैं चैन से मर सकूं आजरूर कोई अच्छा रिष्टा मिलेगा तो करेंगे ना अरे वो कार्थिक को खाने पर बुलाया है वही उसकी बेटी के पीछे पड़ा है ये उनको पता नहीं सच बताओंगा तो जीजा जी कैसे रियाक्ट करेंगे पता नहीं आज नहीं तो कल जीजा जी को पता चल जाएगा मैं अभी जाके सब बता देता हूं मैं बता दूंग आज ही सब बता दूंगा सच्छा है आप बरदाश्ट नहीं कर पाएंगे इसलिए अब तक नहीं बताया मेरे जैसा कोई है यह जानकर मुझे बहुत खुशी हो रही थी और अब पता चला है कि वो मेरी बीटी से प्यार करता है तो मेरा खुम खुल रहा है प्यार में आपको सब कुछ स्वर्ग लगता है और वही शादी के बाद आपके जिंदगी उस प्यार के वजह से नर्क बन जाती है यही सच्छा ही है मेरी बीटी मुझे बाप के रूप में कबूल नहीं करेगी और फिर कल उसको मनाई मेरी वजह से मेरी बीवी ने जो तकलीफें उठाई है मैं नहीं चाहता कि मेरी पेटी भी वैसी तकलीफ उठाए अब दुखी की वोते मालिक मार देते उसको अगर उससे मारना होता तो मैं कब का मार चुका होता मालिक छोटा मों बड़ी बात आप बेटी के बारे में सोचीए आप ही तो कह रहे थे कि लड़का अच्छा है अच्छा लड़का अगर पास में रहे तो अच्छा होता है अगर घर के अंदर आ जाए तो काटे जैसे चुबने लगता है और जो जनता के लिए जीता है ना वो चाहे कितने भी कोशिश कर ले अपनों को कभी सुख नहीं दे सकता है कभी सुख नहीं दे सकता पती जो कहे वो मानना पत्नी का धर्म होता है पर बच्चों की परवरिश के जिम्मेदारी सर्फ मा की होती है जो हुआ उसमें जितनी गलती बेटी की है उतनी ही गलती परवरिश करनेवाली मा की भी है जो होना था सो हो गया अब जो भी करना है वो सोच समझ कर किए। भरगाव मैंने जो कहा वो जोश में कहा पर तुम्हारी दीजी ने जो कहा। वो पूरी तरह सोच समझ के कहा, होश वहास में कहा। उसके और उसके घरवाले मेरे दिल की बात समझ जाएं। इस तरह पेशाना तुम। तुम लोग जाओ तो लगना चाहिए शादी के पत्रिका देने गए हो यह आपकी बेटी है बहुत सपने देखें होंगे न आपने अलाद के लिए सपने तो हर कोई देखता है नॉर्मल बात है शहर में मर्डर करना भी नॉर्मल बात है ऐसी बात पर ड़नना भी नॉर्मल है हमारे जीजा जी ने भी बहुत सारे सपने देखे हैं बात सुनाई दी पर समझ में नहीं आई आपके बेटे को समझाईए दोबारा हमारी बेटी से ना मिले कहां जारी यो क्यों फोलिजआ को यहिज epic किया बात है पपा पाधों को पाणी डाल रहे हो पौधे सूख रहे है अरे इसने इतनी बार फोन क्यों किया यह लोग कौन दें पपा मालिक इसको ऐसे करेंगे ना तो हो चाहिए आपके आदमी मेरे पापा से मिलने गए थे इसलिए मैं आपसे बात करने आया था बेटा, बैठ कर बात कर लो कोई बात नहीं आणटी आपकी बुझी और मैं एक दूसरे को पसंद करते हैं इससे ज्यदा और क्लारिटी नहीं दे सकता है इससे स्विच आफ कैसे करना है मालिक इसको हाथ से पाए से दाए खेचे के तो ही मैं मेरे बेटी को अच्छी संद्धी देना चाहता हूँ जो तुम नहीं दे सकते मतलब मैं कुछ समझा नहीं अभी तुम्हारी समझने की उम्र भी नहीं है बेटा आपकी तो समझने की उम्र है ना आपकी भाषा में बात करते हैं छोटे बड़ों से कैसे बात करते हैं माने नहीं क्या हमारे दर्वाजे पर खड़े होकर हमसे ही ऐसे बात कर रहे हो अगर तुम्हारे माबाप हो दे तो अपनी बेटी ऐसे किसी को दे देते आप जो कह रही है वो हंडेट पसंट येर है पर हमारे बीच प्यार भरोसा और अंडेस्टेंडिंग है आउटी वो अगर कह दे कि मुझसे प्यार नहीं करती तो मैं यहां से चला जाओंगा अगर हमारे सिक्के में खोट हो ना तो बाते सुननी पड़ती है मतलब बलती हमारी है हमारी बीटी पर नज़र डाल कर इसने वेच चुरा लिया और हमें बानक तक नहीं लगी सेटल्मेंट इस है यह बताओ मभष में क्या बनना चाहते हो किसान बनूंगा अंकल खेती वाड़ी करूंगा खेती वाड़ी से अच्छा और क्या हो सकता है अंकल और एक किसान के आगे तो हर कोई चीटी से भी छोटा है हमारे घर की इजट अगर मैंने तेरे हाथ में दी तो तुझे हमारी हर बात माननी होगी कॉलेज घर हमारी बेटी के लावा तेरे दिमाग में और कोछ नहीं आना चाहिए फ़ाउस में कोई मर रहा हो या कोई तकलीफ में हो उसकी तरफ नहीं बल्कि मेरी बेटी के तरफ ध्यान देना बदलना होगा नो महीने कोक मेरा कर जनम देने वाली मा जो जी जान से चाहती है कोई आँच नहीं आने देती है उसकी हर खौईश पूरी करने की पूरी कोशिश करती रहती है ऐसे ही कोई अर अगर आकर लव कहकर खीच कर ले जाएगा तो क्या हम लोग चूड़िया पैन के बैठें और खामोश रहेंगे बदलना होगा ये बात है तो आपकी बेटी और उसका प्यार दोनों नहीं चाहिए मुझे भी तुम्हारा प्यार नहीं चाहिए वो मेरे पापा है उन्होंने मेरे लिए तुम्हारी तरफ एक कदम बढ़ाया है लेकिन उनकी वाते तुम्हारे दिमाग में नहीं घुस रही हाश तुमने मेरा सारा भरोसा तोड़ दिया लेकिन तुम्हें थैंक्स कहना चाहती हूँ तुम्हारी वज़े से मुझे पता चला मेरे पापा मुझसे कितना प्यार करते हैं तुम ही मेरी जिन्दकी हो और मुझ में तुम ना रहो तो नहीं जी सकता मैं जैसा था तुमने वैसा ही प्यार किया था लेकिन अब अपने पताची के लिए मुझे बदलने को कह रही हूँ अगर मैं सच में बदल गया, तो शायद तुम मुझे पसंद ना करो अगर मोझे में बदल गया, तो शायद तुम में साथ संद ना करो कर दो कर दो कायत्री क्या है जी हमारे बेटी को जो हमें पसंद है वो दे या फिर जो हमारे बेटी ने पसंद किया है उसे वो दे हम चाहें कुछ भी दे पर हमारी बेटी सिंदकी भर खुश रहनी चाहिए बस हमारे बेटी खुश रहनी चाहिए खुश रहनी चाहिए गायत्री क्या हुआ जी करति के घर बात करने चलते हैं तुम तहीं आरव जाओं अंने अंस्ते जी नमस ची अई आई अई आई तो नहीं पेड़ पौधों से बचपन से आकर लगाता था और देखभाल भी करता था पेड़ पौधों की बिना मनी नहीं लगता है श्री उट आए आए बैठिये ये मेरी बेटी है नमस्ते आठी क्यासी हो बेटी ठीक हूँ आपको तो सब पता ही है मैं अपनी बेटी को तकलीफ में नहीं देख पा रहा हूँ तो वो जो चाहते हैं अगर वो कर दें तो अच्छा रहेगा अब हम क्या कहीं आप बड़े हैं आप समजते हैं लेकिन हमारा बेटा बिना कुछ सोचे किसी के भी मामले में उलज जाता है उसे मैं कितना समझाती हो लेकिन वो सुनता कहां है उसके बवीशे के बारे में सोचती हूँ तो डर लगता है मैं अभी उनकी शादी करवाने के हिसाब से नहीं आया हूँ प्यार करने के लिए सिर्फ दिल ही काफी है पर शादी के लिए एक दूसरे को समझने के लिए जितनी उम्र होनी चाहिए वो उम्र अभी उनकी नहीं हुई है एक छूटी सी बात पर दोने एक दूसरे पर उंगले उठा दें तो फिर जिन्दगी पर एक दूसरे के साथ कैसे रहेंगे इसलिए कुछ दिनों के लिए हम उन्हें यहां से दूर भेज देते हैं मुझे यकीन है मेरी बेटी कार्थिक को बदल देगी तो ऐसा करते हैं इससे पहले दोरो एक साथ बापके बेटे पर मुझे पूरा विश्वास है अब लू जी आप सही हैं आप जैसा कहेंगे वैसा ही होगा हुँ हुँ कि अब हुँ हुँ भी उपिंद कृण अरु जूए भी सर्ट्ति मुझान और शेमे नहें को संधियू मुस्तिरी साले, साले, साले सेले, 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 सेले हाथ बहार निकालो तुम्हीं या क्या करी है होस्टल में नहीं रह पाऊंगे मुझे वहां नीद नहीं आती है इसलिए अब मैं तुम्हारे साथ ही रहोंगी तुम पागल हुगी हो कोई देखेगा तो अच्छा नहीं लगेगा जाओ होस्टल पे जाओ मैं वहां के मिलता हूं अच्छा उख एक होगी तुम्हारे बाहर जाओ अच्छा रहोंगी तुम्हारे बाहर जाओ तुम्हें जो भी बोलो मैं तुम्हारे साथ ही रहूँगी प्लीज कार्थेक अरे यार माद को समझो जरा प्लीज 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 ना प्लीज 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 ना प्लीज जेगिंग कार्टे क्रीज कार्टे क्रीज या है तुमी प्रॉब्लम किया है अखिर क्यूं डरा रही हो एक जला कि अग्रोंगी मोटी कही ही कि चलो जाओ अपत्हुम कौन से हीरो हो मेरे ममी पापा ने क्या कहा था कि जब तक मेरी पढ़ाई पूरी नहीं हो जाती हम दोनों साथ ही रहेंगे तुम्हें भी पता है ना लेकिन यह कैसे हो सकता है बात को समझो जरा तुमने मुझे ऐसी वैसी समझा है क्या जो मैं कुछ करूंगी मुझे सच-सच बताओ तुम्ह मैं मुझ पर विश्वास नहीं है ना सही कहना ठीक है मैं होस्टल में ही रहूंगी ठीक है आज से हम तोनों एक साथ ही रहेंगे हुश तबियत तो ठीक है लेकिन अगर आप उसे छोड़ देंगे तो उसकी मेंटल इस्तिती बिगड़ सकती है सेर जरा ध्यान लखना होगा आपको ठीक है डॉप्टर साहब जी चलता हूँ क्या सोच रही है आप बेटी ने उसका सर ही तो मांगा है लाकर दे दीजी फिर सब ठीक हो जाएगा मैं जो कह रही है उसे समझने की कोशिश कीजिए इलेक्शन होने में तीस दिन बागी है और हमारे पास टाइम है और आप अपनी बेटी के लिए हत्यार उठाईए कि क का अवागी है छाए पास अवाद् ini दिर सक्टार बेटी के लिए हैं aumento का अता है और आप ने पास अंवा exercise को बड़ था का ःविर ने हुष समय हो गया है अचास वरी यह था कॉफी कार्थे कॉफी कार्थे कॉफी चाहिए उठो ना कॉफी चाहिए कॉफी चाहिए मुझे अरे चुपरो तो शांती से सोने भी नहीं देती कॉफी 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 शुगर नहीं है शुगर नहीं है अक्छली कॉफी जैसी नहीं है कॉफी नौर तकी कहिंगे कहारतिक कॉफी तोनी सी हेल्प कर दो शादी के बाद तो सब कुछ मुझे ही करना है एक ही टॉब है ना प्लीज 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 तो इस आप ढाद झाप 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 प्लाभ झाप कार्दिर, एक मिनट्ट हाँ? कार्दिर, इसे भी दोता कार्या हाँ? बुझी, हे मोटी, मैं चालेज जारा हूँ, क्या गर रही हो? यह एक मते हूँ, मैं खाना खाकर आराम से सोजाना हाँ? ठीक है ना कार्दिक क्या हुआ क्या हुआ क्या रही हूं पाकेट लेकर आना क्या गा हां पाकेट लेकर आना हां भाइया लेडिस वोली क्या चाहिए आपको वो जाना वो मुझे अच्छा यह कौन सा फ्लेवर चॉकलेट यह ओरे वो स्टॉक खेतम हो गया सर बनाना फ्लेवर है वह दूख्या वह दूख्या थे मोटी क्या हुआ हुआ अब रहे हैं मुझसे यह सब नहीं होगा यह सबसे ज्यादा अपडेट होना चाहता था तुम कैसे भी अच्छ्छ यह सब करना होगा अरे ऐसी बात नहीं है शादे की बात तो मुझे ही करना है ना यह सब का गई होगी है हालो यह पागल कहां गाइब हो गई तुम बिना बताय चली जाती हो इतनी आसानी से तो में कैसे बता दो लंच टाइम पे नौवर्टन थियाटर के पास ठीक हैं ओके बाई आफ देना है अलुक गई हां ड्याथ यह चुंग टिया है यह द्नाहे तो मिल्कुल शोक हो जाएगा अब टॉल साइप डुक्तिया है क्था क्रिटीन ही जी आए इसले कि बात पाप पाप शबरी बाप पाप सुधा क्या तुम्हारा लव प्यूर है कार्टिक का तो है प्यॉर लव मेरा पता नहीं प्यॉर लव क्या मतलब है तेरा खाना बनाता है ना कपड़े दोता है ना शॉपिंग के लिए लेकी जाता है ना कोल्ट बगएरा दिलाता है ना एई बता ना सुधा लेट हो रहा है एक बार कार्टिक को फोन करो ना हुआ है कि अ कि कि अ कि अ लुआ है कि अ कि अ कि अ कि अ कि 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 पुझी नाराज लगती है बुझी नाराज लगती है वाव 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 क्या लोकेशन है कमाल कर दिया सप्राइज बोला तो कुछ और समझा था है एह कहा जा दियो तुम यहां आए उसके लिए तैंक्स एसी बात नहीं है सोना होуч Gamoo वह ये क्या हुआ लुझी चोट असा एक्सिदेंट हो गया था बस एक्सिदेंट और लडाई में मुझे फरक नहीं आज तुम्हारे लिए मैंने कितनी सारी प्लानिंग की थी लेकिन तुमने वो सब कुछ स्पॉय कर दिया सोचा था वक्त खुशी से गुजर जाएगा लेकिन गाउं में जो कहानी खत्म होगी वो मेरा पीछा करते हुए यहां तक आ गई करते हुए जाएगा करते हुए जाएगा करते हैं करते हुए जाएगा करते हुए मैंने तुम्हें बहुत दुख दिया अगर जीवन साथी तुम्हारे पास ना हो तो जिंदगी का कोई मोल ही नहीं है यह मा को देखकर पता चला गार्दिक मेरी सारी हरकते तुम्हें पहले अच्छी लगती थी तो फिर अब क्यों नहीं लगती हैं अब ऐसा क्या हो गया है यह शायर मैं ही ज्वार्थी हो गई हूँ मुझे बस तुम चाहिए क्यों प्लीज मेरा साथ कभी मल्चोना कार्थी साय जाने कार्थी कार्थी साथ में चले तो होस्टल के पास क्यों लेकर आयो है आज से तुम यहीं रहोगी मेरी सोना यह तुम्हारे लिए सेफ है ओँ समझ गई तुम मुझे जेल नहीं पारहे हो इसलिए डारेकली नहीं बोलकी इंडरेकली यह कर रहे हो अधरे ऐसी बात नहीं है मेरी बात तो सुने कोहीं ज़रूरत कि अच्छी तरह समझ गई मैं तुम्हारी फीडम के बीच में आ रही हो ना इसलिए मुझे पिना बताए यहां और यह उस्टल लेकर आगए जा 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 देख लेना उस बेचारे को मारा था तो देखा नहीं गया मैं वहां बात करें थी उसे अंसुना करके एक अंजान आत्मी के लिए चले आए वह ज्यादा ज़रूरी था क्या सेंस की बात करो जब देखो अपनी पड़ी ही रहती है चलो जाओ समस्निकी, को शीश नहीं करती? द़ने फिस्काइगी को अला तबो? मुझे यहां क्यों लेकर आयों कार्थिक कहा है चुप हमारी छोटी मालकिन का सिंदूर मिटा कर तेरे साथ गुल्छर्रे उड़ा रहा है हमारे घर की खोशियां उजड़ गई महंदी का रंग उतरने से पहले ही वो विद्वा गई तेरे कार्थिकी वो जैसे प्रिया असकी लवर को उठा कर ले आया है आखर हो कौन तुम लोग है चिल्ला क्यों रही है चिल्ला क्यों रही है चिल्ला है कि तो यह काट दूंगा अधिर प्रिया अधिर इसे भाग क्यों रही है साथे अधिर अधिर हुआ अधिर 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 कर दो मちゃ高 राव दॉंच मैंने जो सुना, क्या वो सब सच है कार्थिक? तुमने जो सच सुना, उसके पीछे एक लड़की की जिंदगी पर पात हो गई तुमने जो गलत किया, उसे जही थापित कर रहे हो? एक कर रहे हो, एक सकता पंगे हो प्ली को प्ली के आपाता है दिए सुन्ए। आण निए सुन्ए। सुन् fluctे प्याइ party आदके अए पंधरा दिनों तक युद्ध चला था, लाखों लाशें, कुरुक्षेत्र का युद्ध धर्म के लिए हुआ था मैंने भी जो किया वो धर्म के लिए जी और प्राइब और डाइब आफगा लंगा भी आफगा उड़ाईब और लुटेश्टारों कर दो कर दो क्या हुआ बेटी कार्तिक का साथ नहीं जाहिए मैं जो कह रही हूँ वो सच है इतने दिन उसके साथ रही तो समझ में आए कि उसे नहीं बदल सकती मेरे लिए कार्तिक सही नहीं है मेरे अंदर मा की तरह सेहन शक्ती नहीं है मैं परताश नहीं कर पाऊंगी ऐसी सिंदेगी मुझे नहीं चाहिए पापा जैसे तुम्हारी मर्जी है हर प्रेम कहानी में बड़ों की वज़े से प्रॉब्लम होती है प्यार में धोका होता है पर प्रेम कहानी में डर है श्राप है उसके पिता के रूप में डर है मुझे कुछ हो जाएगा इस बात का डर है मरते दम तक हमारे बीच प्यार करने की बाते होती है लेकिन वो बाते सिर्फ बाते ही रह जाती है अब मैं उसका डर कैसे मिठाओं और मेरे प्यार को खत्म करनो इतनी शक्ति मुझ में नहीं है नहीं है मुझ में तुछ बिन कैसे जी सकूँ ये घम कैसे पी सकूँ तेरे बें कैसे रह सकूँ ये दर्द कैसे सह सकूँ तेरी आद धुल से जाती है नहीं धड़कने सुकूँ पाती है नहीं ये महबत है एक दोखा कोई करे ना कभी ये महबत है बेगानी ये किसी की ना सगी तुझे बिन कैसे जी सकूँ ये घम कैसे पी सकूँ इस लड़के ने पगर कर दिया तुम्हें अइस लड़के ने पंगर कर दिया ये तुम्हें अगल होते जा रहा है, मैं ऐसे ऐसे नहीं देख सकती, मा छोड़ो उसे, मा, तुझे हमारी तकलिफ नहीं दिखाई दे रही, मा छोड़ो ना, आप कैसा शान्द रह सकते हैं, आप कुछ बोलिए मैं इसे, अपना पे तरेशी क्यों ले रही है, ए बगवार में क्या करूँ जाते हैं वो प्यार की रस में तोड़के, साथ जीन मरने वाली कस में तोड़के, जिसके सबने देख थे वो सबना ना रहा, कोई जग में यारो अपना ना रहा जाते हैं, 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 जाते तेरी याद दूसे जाती है नहीं धड़करने सुखू उपाती है नहीं ये मोहबत है एक दुका कोई करे ना कभी ये मोहबत है देगारी ये किसी की ना सबी वक्त बड़ा बेरहम है क्यों मिलता है और क्यों अलग करता है इसका कोई पता नहीं आप ग्रेट है कार्तिक इतनी बड़ी लव स्टोरी में मैं क्यों नहीं हूँ जेलस फील होता है ओढ़ा की घज़ी लगूा वा क्यों एका पना माहा हूँ झाल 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 बाबू बाबू मेरा है माची इसके बारे में आपको पता है हाँ वो रोज आकर कबुतरों के साथ वक्त गुजार कर चली जाती है मैं मरते दम तक तुम्हारा साथ नहीं जोड़गा और मुझ में तुम्हारा रहो तो भी नहीं जीस सकता हूँ मैं जैसा था तुमने वैसा ही प्यार किया था ना ऐसी जिंद्ध की मुझे नहीं चाहिए बाबु मेरा है बता नहीं किसने क्या पाप किया उस बच्चे की सर से बाप का साया चीन लिया बेचारी अकेले जिंदगी काट रही है अबुलू जी अबुलू जी अबुलू जी अबुलू जढ़ कार्तिक कार्तिक ही हूं आप Hypоты जिस है छुआ प्रूंस जो है वो है अबुलू जी अबुलो जी वाँ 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 ताली बायाओ तेरा में सब्सक्राओं ने चलेंगे क्यों बड़े साब अपने बेटी को सुनहेरी जिन्दे की दोगे कहकर ले गए थे मुझे ठुकराया कोई बात नहीं लेकिन आज उसकी हालत का जिम्मेदार कौन है अब तक उसकी जिन्दगी में मैं क्यों नहीं आया पता है आपको सोचाता है वो कहीं पर भी होगी लेकिन खुश होगी आपकी बेटी को मैं कैसा देखना चाहता था पता है उसके माथे पर एक प्यारी सी बिंदी होगी एक छोटा बेटा एक बेटी उसका पती साथ हो बहुत खुश देखना चाहता था आप ही के सामने सिंदुर के बिना ची रही है वो चैसे इंसान है आप क्या कहाता आपने कि मैं उसके लिए करेक्ट नहीं हूँ मैं अभी भी बोल रहा हूँ मैं ही करेक्ट हूँ उचे उचे करेक्ट नहीं है अब यह मेरी पत्नी है जो करना है वो कर लीजिए उस दिर अपनी बेटी के लिए मैंने तुम बदलने को कहा था तुम ठुकरा कर चले गए साथ वे रहोगे इसलिए भेजा था नहीं रहे और आज मंगल सूत्र बान दिया उस दिन जब मुझ पर चलाए थे तो इसने विरोध किया था फिर बाद में कहा कि ये तुम्हेरे साथ नहीं रहेगी और अब मंगल सूत्र पहन भी लिया वस हर जुका कि स्विकार कर लिया अब तुम एक दुसरे एक साथ रहना चाहते हो तो हमारे लिए इससे बड़ी खुश है और क्या होगी दुनिया में कोई भी बेटी का बाप सिर्फ इसलिए लड़ता है ताकि उसकी बेटी खुश रह सके हाँ बेटा इस सफर में तुमने बहुत कुछ पाया हमारी बेटी भी बहुत बड़ी हो गई कितनी बड़ी बता है तुम्हें हास्पिटल में इस बच्चे के माबाप इसे छोड़कर चले गए और इस सनाथ बच्चे को इसने मा और बाप दोनों का प्यार दिया लोगों की बातों में आकर तो राम ने भी सीता को जंगल में भेड़ दिया था तुमने जो देखा वो जूट था पर उसे सच मानकर भी तुमने मुझे मंगल सुटर पहना ले बहुत दुख दिया है मैंने तुम्हें और सिंदगी भरे से ही साथ रहना है आखरी सांस तक में तुमार साथ तुली कास तुम्हें कर दो दुम्हें